फिर अए रज़ केंसर मोस्त कोमली इन्वेजिव या फिर स्प्रेड वहोने वाला कैंसर होता है वीमन में और सेकेंड लीडिंगels कैंसर एक अशींद इस होती है जिसमें जो टू टाइप में classify किया गया है तो यहां पर सबसे पहले आता है ductal carcinoma तो इस वाली टाइप में basically क्या होता है कि जो cells out of control तरीके से grow हो रहे हैं inside the breast तो जो उनकी starting है basically जो initiation है वो start होती है inside the ducts और the milk ducts और यह जो टाइप है यह सबसे common भी है फिर इसके वाल गाज जो दूसरे type है वो है lobular carcinoma इनमें यही cells जो rapidly divide कर रहे हैं उसकी जो starting है वो start होती है inside the lobule अब यहाँ पर गाज आपको breast cancer के symptoms को जानना बहुती ज़्यादा जरूरी है तो यहाँ पर basically जब initial levels पर जब यह start होता है basically जो tumor formation है अगर वो start हो रहा है तो यहाँ पर breast के आज पास basically एक thickened tissue या फिर जिसको हम एक lump कह सकते हैं उसको आप एक observe कर पाएंगे हाला कि ज़रूरी नहीं है कि वो एक tumor हो लेकिन आपको यहाँ पर medical attention की ज़रूरत पढ़ती है तो इसलिए आपको doctor के पास जाना चाहिए फिर इसके बाद यहाँ पर साथी में pain in the armpits, rashes इस तरह के symptoms observe करने को मिलते हैं in case of breast cancer और यहाँ पर साथी में मैं आपको एक list भी दे stage 3 और stage 4 और यहाँ पर गास मैं आपको बता दूं कि in case of breast cancer यह जो classification है यह depend करता है कि जो tumor है उसका size कितना है और क्या वो जो tumor है वो lymph nodes या फिर other parts of the body में spread हुआ है कि नहीं उसके हिसाब से हम इन stages को identify करते हैं फिर गास अगर हम breast cancer के risk factors या फिर causes की बात करें तो यहाँ पर मै पर ले आता है एज, genetics, body weight, alcohol consumption, radiation exposure, plus साथी में और भी factors हैं जो कि breast cancer को cause कर सकते हैं और यहाँ पर गास मैं आपको genetics वाले को थोड़ा सा और elaborate करना चाहूंगा basically इसमें क्या होता है कि यहाँ पर कुछ genes होते हैं जैसे कि BRCA1 और BRCA2 तो अगर in case इसमें mutation हो जाए तो यहाँ पर बहुती जदा high chances होते हैं कि उस woman में ovarian cancer या फिर breast cancer हो सकता हो या फिर दोनों हो सकता हो और यहाँ गास आफ बिलीव नहीं करेंगे कि US में इसकी basically testing चलती है कि यह BRCA1 या फिर BRCA2 genes में mutations को observe किया गया है कि नहीं और यहाँ पर अगर in case को mutation है तो यहाँ पर US में women's में इतना जादा fear है इस बात का कि वो अपने breast को ही remove करा देते हैं basically इसको mastectomy कहा जाता है जिसमें guys यह जो genes होते हैं यह वो अपने parents से inherit करते हैं plus साथी में guys अगर family history म mutation होने से भी breast cancer cause हो सकता है फिर गाज़ अगर हम breast cancer की treatment की बात करें तो यहाँ पर treatment तो बहुत सारे तरीके के available है लेकिन basically यहाँ पर four factors को observe किया जाता है before prescribing any treatment तो यहाँ पर सबसे पहले आता है type and stage of the cancer दूसरा होता है person's sensitivity to hormones तीसरा होता है age और overall health और fourth होता है other factors basically इसमें हम को resistance type की चीज़ों को देखते हैं फिर इन factors को observe करने के बाद ही को treatment को perform किया जाता है तो यहाँ पर various तरीके की treatment हमारे पास available है जैसे की chemotherapy, hormone therapy, targeted drug therapy और surgery इन four main treatments को perform किया जाता है breast cancer के cases में फिर इसके बाद आगर हम breast cancer की diagnosis की बात करें basically हम कैसे identify कर सकते हैं कि कि किसी को breast cancer है तो यहाँ पर सबसे पहला तो होता है physical indications जैसे कि मैंने आपको symptoms भी बताया था कि अगर कोई lump हो in breast या फिर armpit तो यहाँ पर आपको medical attention की ज़रूरत पढ़ सकती है फिर जो doctor होगा वो basically कई त genetic resonance imaging और थर्ड होता है ultrasound फिर इसके बाद साथ ही में guys यहाँ पर बायोप्सी को भी perform किया जा सकता है जिसमें हम एक breast tissue का sample लेंगे और उसको further laboratory analysis के लिए भेजा जाता है तो guys फिलाल के वीडियो में इतना ही अगर आपकी वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स फर वाचिंग